जय हिंद दोस्तों। तो आज यहाँ पर JP Morgan के सीईओ चेतावनी देते हैं कि अभी जो दुनिया एक गंभीर संकट के अंदर है, फिलहाल आर्थिक मंदी के अंदर है, तो ये प्रिडिक्शन करते हैं और चेतावनी भी देते हैं कि आगे और अगले साल मध्य तक आर्थिक मंदी रह सकता है। और ये कोई छोटा मोटा बंदा नहीं है, JP Morgan के मुख्य कार्यकारी आपके सामने जो तस्वीर दिख रहा है और इसका नेम है जेमी डिमोन। तो यहाँ पर और आर्टिकल के अंदर भी देखे तो आपके सामने दिख रहा है JP Morgan के जो सीईओ है, इसने यहाँ पर चेतावनी दिया है रिसेशन के बारे में कि अभी और यहाँ पर छः महीना जो रिसेशन है वो हिट कर सकता है। आगे की बात उसने किया कि आगे और यहाँ पर छः महीना तक रिसेशन के अंदर हम रह सकते हैं और जो स्टॉक मार्केट है उसके अंदर ट्वेंटी परसेंट जितने और क्रेसेज आ सकते हैं। ऑलरेडी यहाँ पर हम डाउन है और भी इसने कहा कि भाई और ट्वेंटी परसेंट जितने क्रेसेज आ सकते हैं। तो भाई क्रिप्टो मार्केट के अंदर सीधी सी बात है कि भाई यूएस का स्टॉक मार्केट में क्रैश आया तो यहाँ पर हमारा जो क्रिप्टो मार्केट है उसके अंदर भी हमें क्रैश देखने को मिलेगा। बट मैंने देखा है ये जो बड़े प्लेयर्स होते हैं उल्टा गेम करते हैं, लोगों को सेल आउट करवा देते हैं और वो लोग बाइंग करते हैं, फिर जो ये बोलते हैं वो होता नहीं है। काफ़ी बार ऐसा हुआ है, मैं इसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करता हूँ। फिलहाल देखा जाए तो इसके ऊपर ट्रस्ट करना भी नहीं चाहिए। जब जब ये लोग चेतावनी देते हैं तब हमें उल्टा काम करना है, ऊपर से खरीदना है, जितना नीचे आए खरीदते जाना है, क्योंकि अच्छे दिन तो आएंगे ही आएंगे, थोड़ा और वेट कर लेंगे। JP Morgan के बारे में और यहाँ पर बात करेंगे कि भाई JP Morgan है क्या। तो फिलहाल एक कंपनी है और वर्ल्ड वाइड ये काम करती है। यहाँ पर देखो इसका आप तस्वीर देख सकते हो। और ये जो इंडस्ट्री है फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करती है, फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करती है। इसके हेडक्वार्टर के बारे में बात करेंगे, New York city, New York and US के अंदर इसके हेडक्वार्टर है। एरिया यहाँ पर देखो वर्ल्ड वाइड है। और यहाँ पर बातचीत करेंगे प्रोडक्ट के बारे में, asset management, banking, commodities, credit card, equity trading, insurance, investment management, mutual fund, private equity, risk management, wealth management. मतलब मल्टीपल इसके पास प्रोडक्ट है। रेवेन्यू यहाँ पर 2021 का आंकड़ा देखा जाए 121 बिलियन डॉलर, मतलब एक अच्छा खासा एक कंपनी का रेवेन्यू है। और यहाँ पर इसका जो टोटल एसेट देखा जाए 3.74 ट्रिलियन डॉलर। 2021 का जो आंकड़ा है। नंबर ऑफ एम्प्लॉय के बारे में बात करेंगे तो 3 लाख के आसपास, मतलब two lakh seventy one thousand twenty five जितने एम्प्लॉय है, 2021 का आंकड़ा है।
तो देखो बहुत बड़ा कंपनी है बट ये लोग क्या है कि गेम करते हैं, काफ़ी बार उल्टा हो जाता है। ये लोग चेतावनी तो देते बट काफ़ी बार उल्टा होता है। तो भी देखते ही भाई वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अभी तो बड़े प्लेयर्स तो ये कह रहे कि भाई अभी और पाँच छः महीना यहाँ पर हम रिसेशन के अंदर रहेंगे और यहाँ पर मंदी हमें देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर चार्ट क्या दिखा रहे हैं, देखो चार्ट को भी देखना पड़ता है कि भाई चार्ट क्या दिखा रहा है। यूएस का स्टॉक मार्केट पहले देखते हैं। देखो यहाँ पर स्टॉक मार्केट के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमने नास्डाक इंडेक्स को ओपन किया है। जैसे यहाँ पर सपोर्ट को ब्रेक डाउन किया, ये वाला सपोर्ट था, हम डेली जो डेली टू डेली जो एनालिसिस करते हैं बिटकॉइन का उसके साथ इसको लेते हैं। तो इसने ब्रेक डाउन किया मतलब कि नेगेटिव बात हुई, इसलिए यहाँ पर क्रिप्टो मार्केट भी क्रेज हो रहा है। फिलहाल यहाँ पर नास्डाक जो चल रहा है 10,773 पे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। जो इसका मेजर सपोर्ट एरिया जो आएगा धीरे धीरे करके मैक्सिमम ये एरिया तक हमें देखने को मिल सकता है और उसमें भी काफी टाइम लगेगा। 9635 उससे ज्यादा गिरना मुझे पॉसिबल नहीं लग रहा है, कोई भी यहाँ पर कुछ भी कह दे, क्योंकि भाई यहाँ पर नीचे एक तो 300 वीकली मूविंग एवरेज का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर इसको छोटा करके देखे तो भाई प्रीवियस टॉप भी ये वाला एरिया यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। देखो यहाँ पर ध्यान से देखने की कोशिश करो, ये वाला टॉप, ये वाला टॉप था तकरीबन 2019 के अंदर एक जो नया रिकॉर्ड बनाया तो ये टॉप था, यहाँ से ही प्राइस रिजेक्ट होकर नीचे आया था, फिर दूसरी बार जाके इसको तोड़ा था। तो अभी ऊपर से नीचे आ रहे तो यहाँ पर ये सपोर्ट का काम करेगा, तब तक तो यहाँ पर एक आध महीना ऐसे ही चला गया होगा। तो देखते आगे क्या होता है। फिलहाल तो मुझे ये दिख रहा है कि भाई 9635 जो इसका वैल्यू है वहाँ जाके ये रुक रुकेगा, वहाँ पर अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा और फिर हद होती है गिरावट की भी, फिलहाल इतना गिर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिलहाल जितना मौका मिले बाइंग करते रहो, बस यहाँ पर बहुत जल्द जो अच्छे दिन है वो आएंगे। ये जो होता है वो सब कुछ शॉर्ट टर्म के लिए होता है, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना, उससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि मार्केट के अंदर अब जो ख़राब हालत है वो रहेगा। तो अच्छे दिन आएंगे और अच्छे प्रोजेक्ट के अंदर, लार्ज के प्रोजेक्ट के अंदर ही पैसा डालना, मेरा कहना यही है, क्योंकि एरे घेरे प्रोजेक्ट के अंदर पैसा डाल के फंसने से कोई फ़ायदा यहाँ पर नहीं होता है। लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल वाले आइकन कॉल पर क्लिक कर लेना, टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि कोई भी अपडेट अर्जेंट आता है वीडियो बनने से पहले वहाँ पर पेस्ट हो जाता है, फिर यहाँ पर वीडियो हम पब्लिश कर देते हैं। Good bye.